हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल स्टैलो रूप्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी सबजी के बारे में जिसका यूज करके आप भी अपनी स्किन से लेटिट जितनी भी प्रॉब्लम में उनको आप दूर कर सकती हैं जैसे कि दाग कर रही हूं टमाटर की टमाटर एक ऐसी सबजी जो सबी घरों में पाई जाती है जादतार लोग इसे कर लेते हैं भरपूर मात्रा में विटमинов, मिन्रल्स, फाइबर पाई जाते हैं जो हमारी स्यहत के लिए बहुत अच्छे हैं इसमें विटमिन B, E, R, लाइकोपिन पाए जाता है जो बॉडी में बैट कॉलिस्टरॉल को कम करता है साथ ही पोटेशियम बीपी को कम करता है जिससे हार्ट अट्रेक की संभावना कम हो जाती है आज हम आपके लिए टोमेटो जूस की रेसिपी लाएं अगर आ अगर आप टोमेटो जूस पीते हैं तो आपको इससे एनरजी महसूस होगी इसकिन भी आपकी काफी ठीक हो जाएगी हाट की हेल्थ के लिए भी टोमेटर बहुत अच्छा है टोमेटो का जूस पीने से जो मारा ब्लड होता है वो क्लीन हो जाता है जब ब्लड लिन रहेगा तो अव्यस्सी बात है कि हमारा जो फेस होगा वो चमकने लगेगा एक चमच टमाटर के जूस में बेशन वा आदा चमच मलाई मिलाकर लगाने से जो स्किन होती है वो ग्लो करने लगती है अब मैं आपको बताती हूँ यह हमारी स्किन के लिए कैसे फायदे मंत है इसकिन से जो इसकिन पर लाइनों और जुर्जियों का प्रमुक कारण होता है अगर आप मुहसो की समस्या से परिशान है तो टमाटर का सेवन करने से और इसे चेहरे पर लगाने से पिमपल की परिशानी से छुटकारा मिल जाता है अब अगर आप इसको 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 पीने के ल कि आपको इसका जूस कैसे बनाना है सबसे पहले आपको गाजर और टमाटर को धो लेना है अच्छे से इसके लिए इस जूस को बनाने के लिए आपको गाजर टमाटर ब्लैक पेपर वा अजवाइन के पत्ते वा स्वाधनुसार नमक लेना है सबसे पहले आप टमाटर और गा बना लीजिए फिर से सर्विंग ग्लास में प्रासफर कर लीजिए अब इसके उपर काली मिर्च वर नमक डालकर सर्व करिए अगर आपको टोमाटर से एलर्जी है तो आप एक्सपर्ट की सला पर ही इसके जूस का यूज करें आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आपको टोमेटो जूस का यूज करके कِस तरीके से अपने इसकीन को हेलधी रखना है अपनी स्कीन पर चमक लानी है अगर आको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो के लैक जरूर कर sinners करिये और अपनी फ्रेंड फैमिली के साथ शेर करिये बैगा